हेलो फ्रेंड्स जहिंद आप सभी का स्वागत है हमाई यूट्यूब चैनल पे आज किस वीडियो में बात करेंगे चौधरी चरण सिंग विश्विद याले के परिशा कलेंडर के बारे में जो कोई इन्होंने 24-22 को जारी गिया क्या है इनका परिशा कलेंडर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास वीडियो है जो भी लोग चैनल पर पहले बार विजिट के आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सव देट जितनी भी लेट अपरेट्स आपके आए व आपको टैमली मिलते रहें आपके सारे लेटेस्ट अपरेट्स हम आपको लाके सबसे पहले अपनी यूट्यूब चैनल पर देते हैं और कहीं न कहीं आपका जो सलयवस है बिए फर्स्ट एर का और सेकंड यर का उसको भी हम कबर कराते हैं आपके सारी important questions और हर एक प्रशनों की समिच्छा भी करते हैं जैसा कि आप सभी देख रहा होंगे हमारे जो वीडियो पड़े हुए हैं वहां से लगबख questions आपके एक्जामें पूछे जा रहे हैं जो MSU में paper चल रहे हैं वहां कि अगर आप papers देखेंगे तो चलिए बात कर लेते हैं आज का अपडेट क्या है जैसे यहां आप सभी देख रहे हैं कि 24-22 का यह अपडेट है सत्र 2223 परिच्छाओं हे तु वार्शी कलेंडर तो यहां पर CCS ने एक वार्शी कलेंडर जारी किया है 2223 के बच्चों के लिए 2223 सत्र में admission ले रहे हैं चौधरी चरंड सिं विश्विध्याले में उन के लिए यहां पर यहां पर यहां बताया गया है कि 2223 में 24 चरंड सिं विश्विध्याले मेरेट युद्ध के जाने वाली परिच्चा हैं नीम्न कारक्यमा अनुष़ार शंपन होगी जैसे बिसम समेश्टर की बात कर लिजाए देशंबर 2022, 7-22-23 यहाँ पर आपके परिच्छा फार्म भने की जो तिथी स्टार्ट होगी 1-10-2022 से लेके 25-10-2022 तक की होगी बिलंब शुल के साथ बात की जाए 26-10-2022 से लेकर 31-10-2022 तक होगा विसम समेश्टर परिच्छाओं का यहाँ जो होगा वहीं पर अगर बात की जाए वार्षिक परिच्छा 7-22-23 तो परिच्छा फार्म भनने का जुतिती है 1-2022 से 31-2022 तक का है बिलंब सुल के साथ 1-3-2023 से 10-1-2023 तक का है वार्षिक परिच्छाओं का यहाँ जन 1-2-2023 से होगा बिएड के लिए बात की जाए तो बिएड एवं अन्य वार्षिक परिच्छाओं का 7-22-23 है उसमें है परिच्छा फार्म भनने का जो तिती है 1-3-2023 से लेकर 25-3-2023 तक का है जब आप परिच्छा फार्म अपना ड़लेंगे तो वह एक-3 यहनी आपका 1-1-3-2023 से फार्म भर जाएगा 25 मार्श तक भर जाएगा विलम सुल के साथ आपका 26 मार्श से तीस मार्श तक का दिया गया है वो परिच्छा का यहाँ जन आपका 1 मही से किया जाएगा जो कि इन्वेस्टी की तरफ से जारी किया गया है इसी कॉर्डिंग आपकी जो अगले सतर की परिच्छाए होंगी ऐसी ही चलती रहेंगे जब भी आपका फॉर्म भरा जाएगा जब आपका एक्जामस होगा वो सारी चीज़े यहां पर बताई गई हैं आपके वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप सभी को जो बच्चे नया एडमिशन लेने वाले हैं उनको काफी हैल्प मिली होगी आपके एक्जामस के फॉर्म कब से भर जाएंगे कब आपके एक्जामस होगे एक आइडिया लग पाएगा तो आप सभी के लिए आप वीडियो बहुत हेल्फूल था जो लोग भी इस बार एडमिशन ले रहे हैं आज के लिए इतना हैं मिलते हैं इस वीडियो में बहुत जल्दी तब तक के लिए आप सभी को जैन